हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को नई बीमारी और नई दवाइयों के बारे में पूरा डिटेल नॉलेज देने वाला हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि पेशाब के थैली में कुछ लोगों को सूजन हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है, कौन कौन से टेस्ट कराए जाते हैं, उनमें क्या लक्षण देखे जाते हैं, क्या कारण होता है, आखिरकार क्यों यहाँ पर सूजन हो जाता है पेशाब के थैली में, सारी की सारी बात आप लोगों को एक ही वीडियो में पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। अगर आप मेडिकल के छात्र हैं तब तो जान लीजिए आपको बहुत ही बेहतरीन वीडियो मिल गया है, क्योंकि इस तरह की जानकारी आप लोगों को जरूर रहना चाहिए, वो भी आधा अधूरा नहीं पूरा रहना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है, एक सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर ये वीडियो बनाया जाता है केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए, कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। तो यहाँ पर आप लोगों को बता रहे हैं कि पेशाब के थैली में जब सूजन हो जाता है तो उसका क्या इलाज होता है। लेकिन सबसे पहले आपको पता रहना चाहिए कि पेशाब की थैली क्या होता है, कहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो हम आप लोगों को बता रहे हैं ब्लैडर के बारे में, जहाँ पर ब्लैडर में आकर के सारा का सारा यूरिन इकट्ठा होता है और इसी के रास्ते से ये पूरा का पूरा बाहर निकल जाता है। और आप लोगों को यहीं पर बताया था कि जब ब्लैडर पूरी तरह से इम्पटी नहीं होता है, खाली नहीं होता है, तो ये भी एक कारण बन जाता है कि पेशाब के रास्ते में जलन होना, दर्द होना, ये आपको पिछले वाले वीडियो में बताए थे, समझ गए। और इसी ब्लैडर में, इसी पेशाब के थैली में अगर सूजन हो जाता है तो सूजन होने का क्या कारण होता है, सूजन होने पर कौन से लक्षण देखे जाते हैं और इसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है, सब कुछ आप लोगों को बताऊंगा। ये देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिए, जैसे कि ये मान लीजिए ब्लैडर है और यहाँ पर सूजन हो गया है, समझ गए। तो इसको अगर यहाँ पर सूजन हो गया है तो इसको हम लोग बोलते हैं कि पेशाब के थैली में सूजन हो गया है, जिसको मेडिकल के टर्म में सिस्टाइटिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं मेडिकल टर्म में इसे पेशाब के थैली में अगर सूजन हो जाता है तो इसको सिस्टाइटिस भी कहा जाता है। I hope आप लोगों को ये थोड़ा सा बेसिक बात तो एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप लोगों को यहाँ पर क्या बताने वाला हूँ, क्या नहीं बताने वाला हूँ। तो चलिए बताते हैं आप लोगों को कि क्या-क्या चीज़ आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले बताऊंगा कि पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है तो ये क्या होता है, क्या नहीं होता है, पूरा इंट्रोडक्शन बताऊंगा। फिर आप लोगों को बताऊंगा कि पेशाब के थैली में अगर सूजन हो जाता है तो उनमें कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं, जिसे इंग्लिश भाषा में कहा जाता है कि सिम्टम। अगर किसी के पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है, सूजन होने का क्या कारण होता है ये बताऊंगा। इसको जानने के लिए, इसको कंफर्म करने के लिए क्या कारण है, आखिर क्यों सूजन हुआ है, उसके लिए कौन-कौन से डायग्नोसिस टेस्ट कराए जाते हैं, उसके ट्रीटमेंट के लिए कौन-कौन से कॉमन चीज़ किए जाते हैं और उसके लिए कौन-कौन से मेडिसिन दिए जाते हैं उसको ठीक करने के लिए अगर किसी के पेशाब के थैली में सूजन हुआ है। तो सारी बात आपको बताऊंगा, बस आपको थोड़ा सा ध्यान से वीडियो को पूरा जरूर देखना है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन के बारे में कि अगर मान लीजिए किसी के पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है तो ये क्या होता है, सूजन क्यों होता है, चलिए जानते हैं पहले इंट्रोडक्शन के बारे में। दोस्तों इंट्रोडक्शन की बात करें तो ये जो होता है पेशाब की थैली में सूजन हो जाना, ये एक मेडिकल कंडीशन होता है जिसमें क्या होता है, यहाँ पर स्वेलिंग हो जाता है पेशाब के थैली में, जिसकी वजह से देखा जाता है दर्द होता है, सूजन बन जाता है यूरिनरी के ब्लैडर में। यही होता है ब्लैडर, जहाँ पर यूरिन इकट्ठा होता है, जिसे बोला जाता है पेशाब का थैली, और इसको मेडिकल के टर्म में कहा जाता है सिस्टाइटिस। समझ गए आप लोग? तो ये हो गया इंट्रोडक्शन, I hope सभी लोगों को पता चल गया होगा।
तो अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि अगर मान लीजिए किसी को सिस्टाइटिस हो गया है, मतलब पेशाब के थैली में, ब्लैडर में यहाँ पर सूजन हो गया है, तो इसमें किसी को अगर सूजन हो जाता है तो कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं सिम्टम के बारे में। दोस्तों अगर हम लोग सिम्टम की बात करें कि अगर किसी के पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है तो कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं, तो लक्षण में सबसे पहला लक्षण देखा जाता है कि यूरिन के ब्लैडर में क्या होता है, दर्द होता है। अगर मान लीजिए हम लोग वहाँ पर उस एरिया में टच करते हैं तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है। इंटरकोर्स के दौरान बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत ज़्यादा यूरिनेशन के दौरान, मतलब जो लोग पेशाब करने जाते हैं उनके पेशाब के थैली में सूजन है तो बहुत ज़्यादा यूरिनेशन के दौरान वहाँ पर पेन होगा, बहुत ज़्यादा दर्द होगा। यूरिनेशन के दौरान बहुत ज़्यादा वहाँ पर जलन होगा, बहुत ज़्यादा वहाँ पर दर्द होगा। इंटेस्टाइन क्या होगा, सॉरी इंटरकोर्स के दौरान भी बहुत ज़्यादा पेन होगा। ब्लैडर के एरिया के पास अगर टच करते हैं तो भी बहुत ज़्यादा दर्द होगा, ये भी एक लक्षण देखा जाता है। पेल्विस एरिया में भी देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा पेन होना, फैटिग्यू या फिर शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी देखा जाता है, जी मचलाना, उल्टी होना, ये भी लक्षण देखा जाता है। यूरिन का कलर जो होता है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, ये भी देखा जाता है लक्षण में। लक्षण की और बात करें तो यूरिन में ब्लड आने लगता है। उसके बाद यूरिन में कभी-कभी देखा जाता है कि पस मतलब मवाद की तरह आने लगता है, या फिर स्ट्रांग यूरिन यूरिनेट हो जाता है, या फिर ग्रेडर फीवर हो जाता है, बहुत ज़्यादा लो हो जाता है ये। तो ये सारे के सारे लक्षण होते हैं। टोटल आप लोगों को तेरह पॉइंट बताए हैं, ये सारे के सारे लक्षण देखे जाते हैं अगर मान लीजिए किसी को क्या हो जाता है, पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है। और इन्हीं लक्षण को देखते हुए अनुमान लगाया जाता है कि हाँ लग रहा है इनके पेशाब की थैली में मतलब सिस्टाइटिस में उनको क्या हो गया है, सूजन हो गया है। जैसे कि उसमें देखा जाएगा कि यूरिनरी ब्लैडर में दर्द होगा, उस एरिया पर टच करने पर दर्द होगा, इंटरकोर्स के दौरान पेन होगा, यूरिनेशन के दौरान पेन होगा, बर्निंग बहुत ज़्यादा जलन होगा जब पेशाब करने जाते हैं, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होगा, जी मचलाना, उल्टी होना, यूरिन डार्क कलर का हो जाता है, यूरिन में ब्लड आने लगता है, पस बनने लगता है यूरिन में, ये सारे के सारे लक्षण देखे जाते हैं अगर किसी को सिस्टाइटिस मतलब यूरिन के मतलब पेशाब के थैली में अगर सूजन हो जाता है तो ये सारी की सारी लक्षण वहाँ पर देखे जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिरकार पेशाब के थैली में सूजन क्यों होता है, होने का क्या कारण होता है। दोस्तों कारण को जानने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना आप लोग सुन लीजिए कि मैंने आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया है प्रैक्टिस करने वाले छात्रों के लिए, A to Z medicine book. ये बुक जो है टोटल छह सौ पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल छियालीस चैप्टर मिल जाएंगे और फ्री में आप लोगों को छियालीस वीडियो लेक्चर भी मिलेगा हर एक चैप्टर का। ये बुक का जो प्राइस है मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये है। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सएप पर मिलेगा। इस बुक को कैसे लेना है, इस बुक को लेने के लिए इसी वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा, जो उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पर पहुंचेंगे, उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आप लोगों को बुक प्लस पूरे बुक का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। जो लोग इंटरेस्टेड हैं उसको ले सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं, अगर किसी के पेशाब के थैले में सूजन हो जाता है तो सूजन होने का क्या कारण होता है उसको भी चलिए जान लेते हैं।
दोस्तों, अगर हम लोग कारण की बात करें तो देखा जाता है बैक्टीरिया के ग्रोथ के कारण भी देखा जाता है कि पेशाब के थैली में सूजन बन जाता है, जिसे हम लोग मेडिकल के टर्म में सिस्टाइटिस कहते हैं। उसके बाद पर्सनल हाइजीन की कमी के द्वारा, मतलब हम साफ सफाई अच्छे से नहीं कर रहे हैं अपने शरीर का, तो उसके वजह से भी देखा जाता है कि ये प्रॉब्लम हो जाता है सिस्टाइटिस का। समझ गए। पब्लिक टॉयलेट का ज़्यादा यूज करते हैं अगर, मतलब पब्लिक टॉयलेट बहुत ज़्यादा गंदा होता है, तो इसकी वजह से भी जो लोग अगर ज़्यादा पब्लिक टॉयलेट यूज कर रहे हैं तो उस केसेस में उन लोगों को भी देखा जाता है कि उनके पेशाब के थैली में क्या हो जाता है, सूजन हो जाता है, सिस्टाइटिस डिजीज हो जाता है उनको भी। या फिर किसी को अगर फ्यूचर में पहले अगर किसी को यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन था, अब ठीक हो गया है, तो उस तरह के पेशेंट को भी देखा जाता है कि पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है। उसके बाद रेडिएशन ट्रीटमेंट, पेल्विस एरिया में अगर रेडिएशन ट्रीटमेंट होता है तो उस केसेस में भी देखा जाता है कि पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। लॉन्ग टाइम यूज कैटर, मतलब कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको पेशाब की नली लगी रहती है और लंबे समय तक, बहुत ज़्यादा दिन तक अगर उन लोगों को पेशाब की नली लगी हुई है तो उस केसेस में देखा जाता है कि उनके भी पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है। समझ गए। इसीलिए कहा जाता है कि पेशाब की जो नली होता है वो ज़्यादा लंबे समय तक नहीं लगना चाहिए, समझ गए, नहीं तो एक नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है, समझ गए, सिस्टाइटिस हो जाता है उनको। If you are diabetes patient, मतलब अगर किसी को क्या हो गया है, शुगर लेवल बढ़ा हुआ है ब्लड में, जो कि डायबिटीज़ का पेशेंट है, उस तरह के पेशेंट को भी देखा जाता है कि ये बीमारी हो जाता है, उनके ब्लैडर में सूजन हो जाता है, समझ गए आप लोग। या फिर अगर मान लीजिए किसी की किडनी में पथरी है, तो अगर किसी किडनी में पथरी होता है तो उनमें भी देखा जाता है कि उनके पेशाब के थैले में सूजन हो जाता है, जिसके कारण से ये सारे के सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं। तो इतने सारे कारण होते हैं। अगर किसी के पेशाब के थैले में क्या हो जाता है, सूजन हो जाता है, अगर किसी को सिस्टाइटिस हो जाता है तो क्यों होता है, क्या कारण होता है, तो इतने सारे कारण होते हैं। इनमें से किसी भी कारण की वजह से देखा जा सकता है कि उनको ये प्रॉब्लम हो गया है, समझ गए आप लोग। तो चलिए बात करते हैं ये कारण को हम लोग जानने के लिए कि आखिर क्या कारण है, आखिरकार क्यों सूजन हुआ है, उसके लिए हम लोग कंफर्म करने के लिए डायग्नोसिस एंड टेस्ट कराते हैं। तो कौन-कौन से डायग्नोसिस एंड टेस्ट कराया जाता है, चलिए उसको भी जान लेते हैं, जिससे हमें कंफर्म पता चल जाएगा कि हाँ यही रीजन है और इसी के कारण से इनके पेशाब के थैली में सूजन हुआ है। तो चलिए अब हम लोग डायग्नोसिस एंड टेस्ट की बात करते हैं। डायग्नोसिस एंड टेस्ट की बात करें तो सबसे पहला जो टेस्ट होता है वो होता है पेशेंट के मेडिकल हिस्ट्री को देखा जाता है कि क्या आपको डायबिटीज के आप पेशेंट तो नहीं ना है, क्या आपको किडनी स्टोन तो नहीं ना हुआ है, क्या आपको पहले कभी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन तो नहीं ना हुआ है। तो ये कुछ मेडिकल हिस्ट्री देखा जाता है पेशेंट का, जिसके माध्यम से पता चलता है। दूसरा जो होता है वो होता है फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में आपका क्या नाम है, उसके बाद नाम तो उसी में लिखा रहता है पर्चे में, मतलब क्या क्या प्रॉब्लम देखा जा रहा है, क्या लक्षण दिख रहे हैं आपको, तो आप सब कुछ बताएंगे कि हमको बुखार है, हमको जी मचला रहा है, उल्टी हो रहा है। उसके बाद ब्लैडर के एरिया में टच करने पे बहुत ज़्यादा पेन होता है, यूरिनेशन के दौरान बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो इसके माध्यम से भी आइडेंटिफाई किया जाता है, समझ गए, जो कि क्या होता है फिजिकल एग्जामिनेशन। उसके बाद साइन एंड सिम्टम बेसिस, मतलब जो लक्षण बता रहे हैं आप लोग उसके बेसिस से भी अनुमान लगाया जाता है कि हाँ ये प्रॉब्लम है। Blood test and urine test के माध्यम से भी इसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि आखिरकार क्यों सिस्टाइटिस, मतलब इनके ब्लैडर में आखिरकार क्यों सूजन है, इसको कंफर्म करने के लिए ब्लड एंड यूरिन टेस्ट कराया जाता है, या फिर अल्ट्रासाउंड स्कैन के माध्यम से भी इसको आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई किया जाता है कि आखिरकार क्यों इनके पेशाब के थैले में सूजन है। एक्सरे ब्लैडर का जो होता है एक्सरे कराया जाता है और ब्लैडर के एक्सरे के माध्यम से भी इसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि आखिरकार पेशाब के थैले में सूजन है तो क्यों है। एंड यूरिन कल्चर टेस्ट के माध्यम से भी इसको आइडेंटिफाई किया जाता है। तो दोस्तों अगर किसी के पेशाब के थैले में सूजन हो जाता है, उसको हम लोग कंफर्म करने के लिए आखिरकार मेन कारण क्यों है, आखिर इनको पेशाब के थैले में सूजन क्यों है, कारण को जानने के लिए ये सारे टेस्ट कराए जाते हैं। जैसे कि पेशेंट का मेडिकल हिस्ट्री देखा जाता है, physical examination, sign and symptom के बेसिस पर ब्लड एंड यूरिन टेस्ट के माध्यम से, अल्ट्रासाउंड स्कैन या फिर ब्लैडर का एक्सरे कर दिया जाता है, या फिर यूरिन कल्चर टेस्ट कराया जाता है। ये सारे के सारे टेस्ट किए जाते हैं आइडेंटिफाई करने के लिए कि आखिरकार क्यों इनके पेशाब के रास्ते मतलब ब्लैडर में सूजन क्यों है, सिस्टाइटिस इनको क्यों हुआ है। तो ये हो गया पूरा का पूरा डायग्नोसिस एंड टेस्ट। आप लोगों को यहाँ पर एकदम इस डिजीज के बारे में पूरा डिटेल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये डिजीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी मेडिकल छात्रों के लिए जानने के लिए। तो इसमें अभी तक आप लोगों को क्या-क्या बता दिए हैं, पहले आप लोगों को इंट्रोडक्शन पूरा बताएं, फिर उसके बाद आप लोगों को बताएं कि क्या सिम्टम होता है, मतलब क्या लक्षण देखे जाते हैं अगर किसी को ये बीमारी हो जाता है, उसके बाद क्या कारण होता है, काजेज आपको बता दिए हैं, फिर उसके बाद डायग्नोसिस एंड टेस्ट आप लोगों को बता दिए हैं कि मतलब क्या क्या टेस्ट कराया जाता है इसको आइडेंटिफाई करने के लिए। तो I hope सभी लोगों को ये बात पता चल गया होगा। अब आप लोगों को कुछ कॉमन ट्रीटमेंट के बारे में बताने जा रहे हैं और फिर आपको सभी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। उसके बाद लास्ट में ये भी बताऊंगा कि आप लोगों को बहुत सारे मेडिसिन के बारे में बता रहे हैं और इसको किस तरीके से डॉक्टर लोग दवाओं को लिखते हैं, ये भी आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो अगर आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तो इसको पूरा देखना, आप लोगों को किस तरह से दवाइयों को प्रिस्क्राइब किया जाता है उसको भी यहाँ पर आपको सिखाऊंगा, समझ गए। तो चलिए बात करते हैं अब ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों पहले कॉमन ट्रीटमेंट के बारे में आप लोगों को बताता हूं कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा उनको पानी पीना चाहिए, लगभग में कितना पीना चाहिए, दो से तीन लीटर तो कम से कम पीना चाहिए, समझ गए। दो से तीन लीटर से ज़्यादा ही पीना चाहिए, इससे कम बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। कोकोनट वाटर का भी प्रयोग करना चाहिए, इसको भी पीना चाहिए। कैबिनरी जूस जिसे बोला जाता है हिंदी में करौंदा का जूस, ये भी पीना चाहिए। मेडिसिन टू the treat मतलब कुछ मेडिसिन का भी इस्तेमाल किया जाता है और कुछ पर्सनल हाइजीन को भी रखना चाहिए साफ सफाई के लिए। तो कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है तो वो तो आप लोगों को नीचे बताने वाला हूँ, लेकिन पहले ये जान लीजिए आप लोग कि कौन कौन से पर्सनल हाइजीन रखे जाते हैं साफ सफाई के लिए। जैसे आप नहाने जाते हैं तो उसमें थोड़ा सा डिटॉल डाल लीजिए, जिससे क्या हो जाए आपका शरीर का बैक्टीरिया वायरस मर जाए। तो शरीर के साफ सफाई के लिए कुछ पर्सनल हाइजीन को भी रखा जाता है, समझ गए आप लोग। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए। तो चलिए अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं मेडिसिन के बारे में कि अगर मान लीजिए किसी के पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है तो क्या होता है, पेशाब के थैली में सूजन होता है तो इंट्रोडक्शन बता दिए हैं, होने पर कौन से लक्षण देखे जाते हैं, होने का क्या कारण होता है। अगर मान लीजिए किसी के पेशाब के थैली में सूजन हो गया है तो उसको कंफर्म करने के लिए क्यों हुआ है उसको जानने के लिए डायग्नोसिस एंड टेस्ट कराया जाता है। तो कौन कौन से टेस्ट कराए जाते हैं वो भी आपको बता दिए हैं और फिर आप लोगों को कुछ कॉमन ट्रीटमेंट के बारे में बता दिए।
अब आप लोगों को महत्वपूर्ण बात बताने जा रहे हैं मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले मेडिसिन की बात करें तो जो सबसे पहला मेडिसिन होता है वो होता है लीवोफ्लॉक्स 500, मतलब लियोफ्लॉक्स के नाम से फेमस होता है, जिसका कंपोजिशन होता है लीवोफ्लॉक्सासिन, जो कि 500 सौ एम जी का ये टैबलेट होता है। समझ गए आप लोग, जो कि ये इंडियन फार्माकोपिया का होता है, जो कि सिप्ला कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये जो होता है लियोफ्लॉक्सासिन, ये एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये किल करने का काम करता है। आपको बताएं कि आखिरकार क्या कारण होता है, क्यों पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है। तो बैक्टीरिया का जब ज़्यादा ग्रोथ हो जाता है तो उसके कारण भी देखा जाता है कि पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है, जिसको मेडिकल के टर्म में सिस्टाइटिस कहते हैं। तो बैक्टीरिया की ग्रोथ जो हो गया है उसको किल करने के लिए एंटीबायोटिक मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि पूरे बैक्टीरिया को किल करते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं लियोफ्लॉक्सासिन टैबलेट। समझ गए? तो एंटीबायोटिक मेडिसिन का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हो गया सबसे पहला एंटीबायोटिक। चलिए कुछ और भी दवाइयों के बारे में बात कर लेते हैं कि अगर मान लीजिए लियोफ्लॉक्सासिन का इस्तेमाल किए नहीं ठीक होता है तो कुछ कॉम्बिनेशन वाले मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि फाइनल ओजेड। ये जो फाइनल ओजेड है इसमें दो चीज़ का कंपोजिशन मिलकर के बना हुआ है, एक है लियोफ्लॉक्सासिन और दूसरा है ओरिंडाजोल। ये दो चीज़ मिलकर के बना हुआ है फाइनल ओजेड। समझ गए? जो कि ये भी एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है बैक्टीरिया वायरस को किल करने के लिए, ये भी हेल्प होता है। समझ गए? अगर बैक्टीरिया वायरस का ग्रोथ ज़्यादा हो गया है जिसके कारण से देखा जा रहा है कि सूजन हो गया है, तो उस केसेस में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले कॉमन लियोफ्लॉक्सासिन के बारे में बताएं, अगर उससे नहीं ठीक होता है तो इसका भी प्रयोग किया जाता है। समझ गए? जो कि है लियोफ्लॉक्सासिन एंड ओरिंडाजोल। अगर हम इनके डोज के बारे में बात करें तो एक टेबलेट पर डे, मतलब दिन भर में एक टेबलेट ही खाया जाता है। एक टेबलेट आज खाएं तो एक टेबलेट कल खाना है। समझ गए आप लोग? तो ये हो गया लियोफ्लॉक्सासिन एंड ओरिंडाजोल टैबलेट। चलिए बात करते हैं कुछ और भी दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि ओफ्लॉक्स। ये भी कॉम्बिनेशन वाला होता है एंटीबायोटिक, इसको भी प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर लोग। ये भी एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है, जैसे कि ओफ्लॉक्सिन एंड ओरिंडाजोल टैबलेट। और इसके पहले आप लोगों को जो कंपोजिशन बताए हैं वो क्या है, ये ओफ्लॉक्सिन ओरिंडाजोल टैबलेट है। और ये क्या है, ये है लियोफ्लॉक्सिन। देखिए बस यहाँ पर ये लीवो है और इसमें क्या है, इसमें जो ये कॉम्बिनेशन वाला है ये है ओफ्लॉक्सिन एंड ओरिंडाजोल टैबलेट, जो कि इंडियन फार्माकोपिया का ये टैबलेट है, जो कि ये भी एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन है, जो कि ओफ्लॉक्स ओजेड के नाम से फेमस होता है। समझ गए? इनका भी डोज सेम ही होता है, ये भी डोज सेम ही होता है, वन टेबलेट पर डे। अब इतने सारे एंटीबायोटिक अभी तक आप लोगों को तीन एंटीबायोटिक बता चुके हैं। कौन कौन से? सबसे पहले बताएं लियोफ्लॉक्सासिन, और फिर दूसरा आपको बताएं कॉम्बिनेशन वाला जिसमें लियोफ्लॉक्सासिन एंड ओरिंडाजोल बताएं। समझ गए? और तीसरा आपको ये बता रहे हैं ओफ्लॉक्सासिन एंड ओरिंडाजोल टैबलेट। ये तीनों एंटीबायोटिक नहीं इस्तेमाल करना है। अभी तो ये सारे एंटीबायोटिक आपको दिखा रहे हैं कि ये सारे एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इनमें से कोई एक ही एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। समझ गए आप लोग? तो चलिए कुछ और भी दवा के बारे में जान लेते हैं। जो अगला दवा है दोस्तों ये है नॉरफ्लॉक्सासिन एंड टिनिंडाजोल टैबलेट।
अब नॉरफ्लॉक्सासिन आ गया है तो ये भी एक प्रकार का एंटीबायोटिक ही है, जो कि नॉरफ्लॉक्स टीजेड के नाम से फेमस होता है, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है बैक्टीरिया की ग्रोथ को किल करने के लिए, समझ गए, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर इनके डोज के बारे में बात करें तो इनका भी डोज सेम ही होता है। जितने सारे एंटीबायोटिक आपको बता रहे हैं वो सारे एंटीबायोटिक का डोज सेम ही होता है, एक टैबलेट दिन भर में एक बार ही खाना है, समझ गए, one tablet per day use after meal, मतलब खाना खाने के बाद इसको एक टैबलेट खा लिया जाता है, समझ गए आप लोग। तो कुछ और भी मेडिसिन होते हैं उसको भी जान लेते हैं, जैसे कि ये है दोस्तों फोसिरोल। फोसिरोल जो होता है ये सिप्ला कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि इसके हम लोग कंपोजिशन की बात करें तो इसका कंपोजिशन है फोस्फोमाइसिन ट्रोमेथॉल पाउडर। ये एक पाउडर के फॉर्मेट में होता है जिसको इसको क्या किया जाता है, पिया जाता है, जो कि ये तीन ग्राम का होता है। सिंगल डोज में इसको पूरा का पूरा इसका इस्तेमाल किया जाता है, समझ गए, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी के पेशाब के थैली में सूजन हो जाता है तो उस केसेस में इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। कुछ और भी दवा के बारे में बात करें तो जैसे कि ये है क्लेवम, ये जो होता है इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसका कंपोजिशन होता है एम्लोकाइंड पोटेशियम क्लैवुलैनेट टैबलेट, जो कि ये भी इंडियन फार्माकोपिया का टैबलेट होता है। ये टैबलेट के अगर हम लोग डोज के बारे में बात करें तो दिन भर में एक टैबलेट दो से तीन बार लिया जा सकता है, समझ गए आप लोग, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी के पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। कुछ और भी दवाइयाँ होता है, जैसे कि बात कर लेते हैं amoxicillin and potassium clavulanate injection. Injection का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर होता है। ये भी अगर हम बात करें इनका डोज क्या होता है, इसका डोज होता है जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर के वन ग्राम दिन भर में दो से तीन बार इस्तेमाल किया जाता है और इस इंजेक्शन को लगाया जाता है नसों में, समझ गए आप लोग, नस में इसको लगाया जाता है, आईवी मतलब इंट्रावेनस इसको लगाया जाता है। अगर हम इनके मेडिसिन के ब्रांड नेम के बारे में बात करें किस नाम से ज़्यादातर फेमस होता है, तो ये फेमस होता है ऑगमेंटिन इंजेक्शन, समझ गए, जो कि यहाँ पर इस तरह से लिखा गया है। तो चलिए बात करते हैं कुछ और भी दवाइयाँ होता है जो कि इस केसेस में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि है कोट्रिमॉक्साजोल टैबलेट, जो कि हमारे पेट के मान लीजिए अगर बहुत ज़्यादा सूजन हो रहा है तो उस केसेस में कोट्रिमॉक्साजोल टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है। और आप सभी लोगों को ये बात पता होगा कि जो कोट्रिमॉक्साजोल टैबलेट है ये एक प्रकार का anti fungal medicine है। एंटी फंगल का मतलब क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन को ये ठीक करने का काम करता है। तो इस केसेस में अगर किसी के पेशाब की थैली में क्या होता है, सूजन हो जाता है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर जलन हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो उस केसेस में इस टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है, एंटी फंगल टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इनके डोज के बारे में बात करें तो वन टैबलेट पर डे इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। समझ गए किस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, कोट्रिमॉक्साजोल टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ और भी दवाइयाँ होता है दोस्तों, जैसे कि नाइट्रोफ्यूरेंटोइन सस्टेन रिलीज टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज एंड पॉपुलर होता है, ये इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी के पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर दर्द हो रहा है, तो उस केसेस में नाइट्रोफ्यूरेंटोइन टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इनके डोज के बारे में बात करें तो वन टैबलेट दिन भर में दो से तीन बार इस्तेमाल किया जाता है। अभी आप सभी लोग कहेंगे कितने सारे एंटीबायोटिक, इतने सारे अलग अलग मेडिसिन के बारे में बता रहे हैं, तो इसको किस तरह से डोज को बनाया जाता है, मतलब कौन कौन से दवाइयों को दिया जाता है, जैसे कि एंटीबायोटिक इतना बता दिए हैं, और भी अलग अलग मेडिसिन बता दिए हैं, उसके बाद anti fungal medicine को बता रहे हैं, और भी बहुत सारे मेडिसिन को आपको बता रहे हैं, तो किस तरह से इसका डोज बनाया जाता है, वो लास्ट में आपको बताऊंगा, परेशान मत होइएगा आप लोग, अभी आपको पूरे मेडिसिन के बारे में पहले आप लोग जान लीजिए। अगला दोस्तों जो मेडिसिन है वो है ओक्सिल ओडोक्सिल टैबलेट। ये जो है सेफोडॉक्सिल के नाम से फेमस होता है। सेफोडॉक्सिल टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है, जिनके डोज के बारे में बात करें तो वन टैबलेट दिन भर में एक से दो बार इसको दिया जाता है, जो कि ये भी क्या होता है इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। कुछ और भी दवाइयाँ होता है जैसे कि cefixime and potassium clavulanate tablet, जो कि टैक्सिम ओ के नाम से फेमस होता है, जो कि दो सौ एम जी का ये टैबलेट होता है। इनका भी डोज सेम ही होता है, दिन भर में एक से दो बार इसको भी दिया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी के पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है तो उस केसेस में इसको भी दिया जाता है। कुछ और भी दवाइयाँ होता है जैसे कि मोनोसेफ। मोनोसेफ की अगर कंपोजिशन की बात करें तो इसका कंपोजिशन होता है सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन, समझ गए आप लोग। तो ये भी होता है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन। अगर किसी के पेशाब की थैली में सूजन हो जाता है तो उस केसेस में इस इंजेक्शन का भी इस्तेमाल किया जाता है। इस इंजेक्शन के अगर हम रूट के बारे में बात करें तो इसको आईवी एंड आईएम दोनों माध्यम से लगा सकते हैं, जो कि एकदम ऊपर यहाँ पर लिखा गया है मोनोसेफ के नीचे, समझ गए आप लोग। इनका डोज होता है वन से टू ग्राम दिन भर में एक से दो बार, एक बार ही दिया जाता है, समझ गए आप लोग। कुछ और भी दवाइयाँ होता है जैसे कि लैक्टागार्ड हो गया, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर होता है, जो कि इनके डोज के बारे में अगर हम लोग बात करें तो बारह घंटे में एक बार इसको लगाया जाता है। इसको भी लगाया जा सकता है आईएम भी और आईवी भी, समझ गए आप लोग। तो ये बातें भी हो गया। कुछ और भी दवाइयों के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि anti fungal medicine में fluconazole टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर होता है। इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है fluconazole टैबलेट को भी, समझ गए आप लोग। और इंट्राकोनाजोल भी होता है, इसको भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। मतलब कोई भी एक anti fungal medicine भी प्रिस्क्राइब किया जाता है इस केसेस में, समझ गए आप लोग। कोई भी एक, इनमें से सब नहीं, जितना आप लोगों को बता रहे हैं, जैसे कोट्रिमाक्सोल बता दिए, fluconazole बता दिए, इंट्राकोनाजोल बता दिए, तो ये सारे का सारा दवा नहीं इस्तेमाल करना, इनमें से कोई एक दवा इस्तेमाल करना है, समझ गए। जैसे कि fluconazole डेढ़ सौ एम जी का टैबलेट है तो इनका डोज क्या होता है, एक टैबलेट लगातार एक सप्ताह तक खाना है इसको। या फिर अगर हम लोग इंट्राकोनाजोल के बारे में बात करें तो इसका क्या डोज होता है, तो एक कैप्सूल खाना है सात दिन तक लगातार, दिन भर में एक बार, समझ गए आप लोग। कुछ और भी दवा के बारे में बात कर लेते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है, जिसका नाम है फ्लेवेक्स टैबलेट, जो कि यूरिकाइंड के नाम से फेमस होता है। इसका काम क्या होता है, ये एक ऐसा टैबलेट होता है जो कि ऐसे पेशेंट जो कि हमेशा बार बार जा रहे हैं यूरिन को पास करने, तो उस तरह के पेशेंट को यूरिकाइंड टैबलेट को प्रोवाइड किया जाता है, समझ गए आप लोग। जिनका डोज होता है वन टैबलेट दिन भर में दो से तीन बार इसको लेना है, समझ गए आप लोग। उसी तरह से एक आता है ऑइंटमेंट, जिसका नाम होता है लूलीकोनाजोल। ये एक प्रकार का क्रीम होता है, जो कि इसका भी क्या क्या होता है दोस्तों, ये जो होता है लूलीकोनाजोल, ये भी एक प्रकार का anti fungal medicine है। ये भी फंगल इन्फेक्शन को किल करने का काम करता है। तो ब्लैडर के आसपास अगर मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा हो गया है, अगर मान लीजिए फंगल इन्फेक्शन, या फिर मान लीजिए अगर ईचिंग हो रहा है, तो उस जगह पर, उस पर्टिकुलर एरिया पर इसको लगाया जाता है, समझ गए आप लोग। जिसका डोज होता है इसका डोज मतलब होता है दिन भर में एक से दो बार, तीन बार लगाया जा सकता है। समझ गए आप लोग। उसी तरह से और भी कुछ होते हैं, जैसे कि ये हो गया सिरप, अल्कासोल के नाम से फेमस होता है। अल्कासोल ओरल सॉल्यूशन होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर मान लीजिए किसी को क्या हो गया है, पेशाब के थैली में सूजन हो गया है, तो उस केसेस में अल्कासोल इसका भी ओरल सॉल्यूशन का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ये एक प्रकार का क्या होता है, सिरप होता है। समझ गए। जिनका डोज होता है पाँच एम एल दिन भर में दो बार लेना है, एक बार सुबह और एक बार शाम को। अल्कासोल के अगर हम लोग कंपोजिशन की बात करें तो डाइसोडियम हाइड्रोजन साइट्रेट सॉल्यूशन होता है। समझ गए आप लोग इसका कंपोजिशन। कुछ और भी दवाइयाँ होता है, जैसे कि और भी बहुत सारी दवाइयाँ होती हैं, जैसे कुछ नेचुरल सॉल्यूशन होते हैं जिसका नाम होता है कराक अल्का सिरप। समझ गए, अल्का सिरप के बारे में ऊपर बताएं। ये कराक अल्का सिरप होता है जो कि यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा। ये जो होता है एक प्रकार का नेचुरल सॉल्यूशन होता है, समझ गए, जो कि नेचुरली इसको बनाया गया है, जिसका काम होता है कि अगर मान लीजिए किसी को यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गया है, UTI हो गया है, तो उस केसेस में भी इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। उसी तरीके से एक आता है रिनाल्का, जो कि हिमालय कंपनी के द्वारा ये मैन्युफैक्चर किया गया है। इसका डोज आपको बताया कि नहीं, करार्क अल्का सिरप का जो डोज होता है पाँच एम एल दिन भर में दो बार इसको लिया जाता है। हिमालय कंपनी का एक आता है रिनालिका सिरप, इसका काम क्या होता है, ये भी इस्तेमाल किया जाता है अगर किसी के पेशाब के थैली में सूजन हुआ है या फिर UTI हो गया है, तो उस केसेस में इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। जिनका डोज होता है पाँच एम एल दिन भर में इसको भी दो बार लेना है। ये जो होता है ये भी एक प्रकार का नेचुरल प्रोडक्ट होता है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। इसी तरीके से एक वीजेल आता है जो कि एक प्रकार का क्रीम होता है जो कि उस पर्टिकुलर एरिया में लगाया जाता है। अगर मान लीजिए किसी को सूजन हुआ है, दर्द हो रहा है, तो उस जगह पर इसको लगाया जाता है। दिन भर में दो से तीन बार इसको उस पर्टिकुलर एरिया में इसको अप्लाई किया जाता है। समझ गया। उसी तरह से कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन होते हैं जिसका नाम होता है एस बी एल ड्रॉप होता है। ये इसके डोज के बारे में बात करें तो दस से पंद्रह ड्रॉप इसका इस्तेमाल किया जाता है दिन भर में दो से तीन बार। उसी तरीके से एक आता है क्लियरेस्ट स्टोन। अगर मान लीजिए किसी को किडनी स्टोन हुआ है, मतलब किडनी में पथरी हुआ है, तो उस केसेस में क्लियरेस्ट स्टोन आता है जो कि एस बी एल का होता है। ये भी क्लियरेस्ट स्टोन जिसका इस्तेमाल किया जाता है दस से पंद्रह ड्रॉप दिन भर में दो से तीन बार इसको भी लिया जाता है। कि अगर मान लीजिए किसी की किडनी में स्टोन हुआ है, मतलब किडनी में पथरी है, और इस कारण से अगर किसी को पेशाब की थैली में सूजन हुआ है, तो उस केसेस में इस होम्योपैथिक दवाइयों को भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो आप सभी लोगों को यहाँ पर इतनी सारी दवाइयों के बारे में पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पर बताएं। अब आपको बताने जा रहे हैं कि डॉक्टर लोग मेडिसिन को कैसे प्रिस्क्राइब करते हैं। जैसे कि इनमें से कोई एक एंटीबायोटिक लिख देंगे, इनमें से कोई और दवा लिख देंगे, इनमें से कोई और भी दवा लिख देंगे। जितना सारा दवा बताए हैं उसको किस तरीके से प्रिस्क्राइब किया जाता है, चलिए उसको जान लेते हैं। जैसे कि दवाइयों को इस तरीके से लिखा जाता है कि आप लोगों को इतने सारे एंटीबायोटिक के बारे में बताएं, लेकिन उनमें से कोई एक एंटीबायोटिक लिख दिया जाएगा, और इतने सारे फंगल इन्फेक्शन के लिए anti fungal medicine को बताएं तो उनमें से कोई भी एक anti fungal medicine को दे दिया जाएगा, एक कोई अल्कलाइजर दे दिया जाएगा, एक कोई फ्लेक्स टैबलेट दे दिया जाएगा, कोई भी एक क्रीम दे दिया जाएगा। इतना सारा आपको बताएं, कोई भी एक एंटी एसिड मेडिसिन दे दिया जाएगा, और कोई भी फीवर का मेडिसिन जैसे कि पैरासीटामॉल दे दिया जाएगा उसमें, और होम्योपैथिक का ड्रॉप दे दिया जाएगा।
समझ गए? इस तरीके से मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है, जो कि आप सभी लोगों को ये बात पता रहना चाहिए किस तरीके से दवाइयों को प्रिस्क्राइब किया जाता है। कि अगर मान लीजिए आप मेडिकल के छात्र हैं, आप कंफ्यूज हो जाते हैं कितने सारी दवाइयों को आप बता दिए हैं और इसमें हम कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि क्या सारे एंटीबायोटिक को देना है, क्या सारे anti fungal medicine को देना है, क्या सभी जेल को देना है, तो सभी को नहीं देना है, इनमें से कोई एक। समझ गए आप लोग? तो I hope आज का वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। तो जिसको भी समझ में आया हो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। अगर आप लोग चैनल पे नए हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को नहीं दबाया तो उसको भी दबा लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जाकर के एक कमेंट जरूर कर देना कि वीडियो आप सभी लोगों को कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching video, like comment share and subscribe this.